साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण करंट अफेयर देख रहे हैं और इसी कड़ी में हम लोग जो है परीक्षा मंथन पब्लिकेशन के द्वारा जो लक्ष्य स्पेशल 2023 नाम से करंट अफेयर की मैगजीन प्रकाशित की गई है, तो इसके विभिन्न टॉपिक को हम लोग कवर कर रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग इसमें जो प्रमुख आपदाएँ और दुर्घटनाओं के बारे में दिए गए हैं उसको यहाँ पर हम लोग देखेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं तुर्की में जो भूकंप आया था। तो देखिए, ये भूकंप तुर्की और सीरिया दोनों में आया था और इसको मैपिंग के दृष्टिकोण से भी आप एक बार इसको मैप में इसकी अवस्थित जो है तुर्की और सीरिया की, इसके पड़ोसी देश कौन से हैं, इन सब के बारे में एक बार आप अवश्य देख लीजिएगा। तुर्की में भूकंप की बात करें तो फरवरी 2023 में तुर्की में 7.8 तीव्रता के भूकंप के झटके महसूस किए गए, जिसमें एनातोलिया टेक्टोनिक ब्लॉक के रूप में जानी जाने वाली प्लेट प्रसिद्ध भ्रंश प्लेट सीमा के साथ टकरा गई। यह भूकंप स्ट्राइक स्लिप क्वेक था जो अपेक्षाकृत कम गहराई पर उत्पन्न हुआ था। इसे तुर्की के संदर्भ में शताब्दी का सबसे शक्तिशाली भूकंप और वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस के बाद से सबसे खराब आपदा के रूप में वर्णित किया जा रहा है। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस का भूकंप एर्जिनकन भूकंप था, जिसने एर्जिनकन मैदान और केलिकट नदी घाटी में अधिक क्षति पहुंचाई थी। इस भूकंप के बाद भारत ने वहां ऑपरेशन दोस्त के तहत आपदा में फंसे नागरिकों को निकालने में मदद की। तो भारत ने कौन सा ऑपरेशन चलाया था या आपदा से राहत के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया, तो ध्यान रखिएगा ऑपरेशन दोस्त। अब भारत द्वारा चलाए गए कुछ प्रमुख निकासी जो अभियान है सुमेलित करने के लिए पूछ सकता हूँ, तो उनको थोड़ा देख लीजिए। एक था ऑपरेशन देवी शक्ति 2021 में चलाया गया था। ये किस लिए चलाया गया था? तो अगस्त 2021 में हिंसाग्रस्त अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए बड़े पैमाने पर राहत और बचाव अभियान चलाया गया, जिसे ऑपरेशन देवी शक्ति नाम दिया गया। वंदे भारत मिशन 2020, वर्ष 2020 में कोरोना वायरस के कारण वैश्विक यात्रा पर प्रतिबंध होने से विदेश में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस लाने हेतु वंदे भारत मिशन चलाया गया। और वहीं ऑपरेशन समुद्र सेतु 2020, वर्ष 2020 में कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान भारतीय नागरिकों को विदेश से घर वापस लाने के लिए नौसैनिक अभियान ऑपरेशन समुद्र सेतु चलाया गया। और ऑपरेशन मैत्री की बात करें, ये 2015 में चलाया गया था। वर्ष 2015 में नेपाल में भूकंप आया था, तो उस भूकंप में बचाव राहत अभियान के रूप में ऑपरेशन मैत्री का संचालन भारत सरकार और भारतीय सशस्त्र बलों के द्वारा किया गया था। अब कुछ जो महत्वपूर्ण आपदाएं और दुर्घटनाएं हैं जो घटित हुई हैं उनकी बात करें तो पहला है गेब्रियल चक्रवात। ध्यान रखिए, गेब्रियल चक्रवात महत्वपूर्ण है। तो ये कहाँ पर आया था? न्यूजीलैंड पर फरवरी 2023 में। इसकी प्रकृति क्या रही है? उष्णकटिबंधीय। और इसके बाद न्यूजीलैंड में आपातकाल लगा दिया गया। तो पूछा जा सकता है कि गेब्रियल चक्रवात के बाद किस देश में आपातकाल लगाया गया? तो न्यूजीलैंड में। अगला है नेपाल विमान दुर्घटना। नेपाल विमान दुर्घटना या काठमांडू प्लेन हादसा दोनों कह सकते हैं। तो ये नेपाल के पोखरा में हुआ 15 जनवरी 2023 को। इसमें 5 भारतीयों समेत कुल 72 लोगों की मौत हो गई। वहीं यूक्रेन हेलीकॉप्टर दुर्घटना की बात करें, ये यूक्रेन की राजधानी कीव में हुई 18 जनवरी 2023 को। इसमें युद्धग्रस्त, युद्धग्रस्त यूक्रेन में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में गृह मंत्री डेनिज मोनस्तिर्की और उच्च अधिकारियों सहित 17 लोग मारे गए। आगे बात करते हैं मालवाहक पोत दुर्घटना के बारे में। ये कोरिया के जेजू द्वीप दक्षिण में जो है यहाँ पर यह दुर्घटना हुई 25 जनवरी 2023 को। यह हांगकांग में पंजीकृत एक मालवाहक पोत जो मलेशिया के पोर्ट क्लैंग से दक्षिण कोरिया के इचियोन बंदरगाह को जा रहा था। ध्यान रखिएगा, इचियोन बंदरगाह किस देश से संबंधित है? तो ये दक्षिण कोरिया से संबंधित है। और पोर्ट क्लैंग कहाँ संबंधित है? मलेशिया से। आगे बात करते हैं बस चक्रवात, ये काठमांडू वाला जो है वो आपका नेपाल वाला वही है। बम चक, बम चक्रवात जो है ये अमेरिका और कनाडा में 24 दिसंबर 2022 को आया। इसमें प्रभावित जो क्षेत्र थे वो कनाडा और अमेरिका रहे हैं। इस चक्रवात के दौरान क्या हुआ है कि टेम्परेचर बहुत नीचे चला गया, माइनस पचास से माइनस साठ डिग्री सेंटीग्रेड तक यहाँ पे टेम्परेचर चला गया था। मैडस मैंडस चक्रवात के बारे में बात करें तो ये भारत और श्रीलंका इससे प्रभावित थे। 8 दिसंबर 2022 को आया। प्रभावित क्षेत्र में भारत के तमिलनाडु, पुडुचेरी और श्रीलंका का इलाका था। ये शीतोष्णकटिबंधीय प्रकृति का रहा है और इसका जो नामकरण है मैंडस चक्रवात, कई बार पूछा जाता है, तो इसका नामकरण किसने किया? संयुक्त अरब अमीरात यूएई के द्वारा किया गया। वहीं सेमेरू जल सेमेरू ज्वालामुखी विस्फोट जो है ये इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर, जावा द्वीप पर ये विस्फोट हुआ था। तो ध्यान रखिएगा, सेमेरू ज्वालामुखी इंडोनेशिया में है और कहाँ पे? ज्वाला जावा द्वीप पर दिसंबर 2022 में ये विस्फोट हुआ था। शीतरंग चक्रवात, ये इससे प्रभावित देश बांग्लादेश रहा है। उष्णकटिबंधीय प्रकार का था, इसका नामकरण सितरंग जो है वो थाईलैंड के द्वारा रखा गया था। इयान तूफान, ये उत्तरी अमेरिका के क्यूबा में 27 सितंबर 2022 को आया। इससे प्रभावित क्षेत्र में नेपल्स, फ्लोरिडा, ये यूएसए के इलाके हैं और क्यूबा, ये प्रभावित क्षेत्र थे। इसकी प्रकृति उष्णकटिबंधीय रही है। ताइवान में भूकंप आया 18 दिसंबर 2022 को ताइवान के यूली में, और इसका अधिकेंद्र जो था वो ताइवान के चिसांग शहर के पास था। अगला है नान माडोल तूफान, ये जापान के क्यूशू जो द्वीप है यहाँ पर। तो देखिए आप जो चार द्वीप हैं आप मैप में देखेंगे जापान के, तो होकाइडो, होन्शू, क्यूशू और शिकोकू, मतलब नॉर्थ टू साउथ चलेंगे तो यही क्रम आता है। सबसे नॉर्थ में आपका होकाइडो, फिर होन्शू, फिर क्यूशू, फिर शिकोकू। क्यूशू इस प्रकार से तीसरे नंबर पे आता है। ये शीतोष्णकटिबंधीय तूफान था, 18 दिसंबर 2022 को आया। 18 सितंबर 2022, दिसंबर नहीं, 18 सितंबर। अगला है सुपर टाइफून हिन, हिन्ना मन्नार, इससे प्रभावित देश, प्रभावित देश जो थे चीन, जापान और कोरिया। चीन, जापान और कोरिया सितंबर 2022 में आया। ये उष्णकटिबंधीय प्रकार का था। अगला है असानी चक्रवात। असानी चक्रवात से प्रभावित जो क्षेत्र थे वो उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल 10 मई 2022 को आया और श्रीलंका के द्वारा जो है इसका नामकरण किया गया, उष्णकटिबंधीय प्रकार का था। ध्यान रखिएगा, असानी चक्रवात का नामकरण श्रीलंका ने किया। और दूसरा चक्रवात आसानी है, दोनों में आसानी आसानी, तो ये चक्रवात आसानी जो है ये मार्च 2022 में आया अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास, और इसका नामकरण जो है श्रीलंका के द्वारा ही किया गया। और इसका अर्थ क्या होता है? क्रोध, और जिसकी प्रकृति क्या थी? उष्णकटिबंधीय। चक्रवात इमनाती, तो चक्र देखिए चक्रवात इमनाती जो है छब्बीस से सत्ताईस फरवरी 2022 को आया था मेडागास्कर, ये बहुत पुराना है, इसके पूछे जाने की संभावना कम ही है।
तूफान वत्सराई मेडागास्कर पाँच फरवरी 2022 को आया था और तूफान एवा मेडागास्कर जनवरी 2022 में। तो ये तीन के तीनों जो है आपके मेडागास्कर में थे। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।